नवश्कार, मेरे पहरे देश्वासियों, पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दोर से गुजर रहा है। आम तोर पर कभी जब कोई प्राकुरतिक संकट आता है, तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है। लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है, जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था, तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे, जितने आज कोरोना की इस बिमारी से हैं। पिछले दो महने से हम दिरंतर दुनिया भर से आ रहे, कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डट कर मुकाबला किया है। सभी देश्वास्यों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है। लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है, ऐसा लग रहा है, जैसे हम संकर से बचे हुए है। ऐसा लगता है, सब ठीक है। वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिंत हो जाने की ये सोच सही नहीं है। इसलिए प्रतेग भरत्सका सजग रहना, सतक रहना बहुत आवश्यक है। साथियों, आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है, मुझे कभी भी देश वाश्यों ने निराश नहीं किया है। ये आपके आशिरवात की ताकत है, कि हम सम मिल करके अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, प्रयास सफल भी होते हैं। मेरे पैरे देश वाश्यों, अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाएं नहीं सुझा सका है। और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है। ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़नी बहुत स्वाभाविक है। दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाईरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है। वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है। इन देशों में सुरुवाती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है। इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है। हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनोंने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आईसोलेट करके स्थीती को संभाला है। और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है। भारत जैसे एक सो तीस करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश हैं। और हम जैसे देश पर करोणा का ये संकट सामाने बात नहीं है। आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं। तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ये मानना गलत है। और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवशक्ता है। पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज 130 करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने करतव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकरमित होने से बचेंगे इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है संयम और संयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशिल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशिल डिस्टंसिंग ये बहुती जादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और संयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे सरकोपर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ यह सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से यह आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकले जितना संबव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवंगों में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़वार से बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटिजन्स हो साट पैंसट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक घर से बाहर न निकलें मैं फिर से आग्रह करता हूँ साट पैंसट से उपर की आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन्स घर से बाहर न निकलें हो सकता है कि वर्तमान पीडि पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न हो तो भी साल में एक दो भार तो वहां के जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू करके ये ब्लेक आउट का दिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूँ ये हैं जनता करफ्यू जनता करफ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया करफ्यू इस रविवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रविवार को सुबे साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देशवास्यों को जनता करफ्यू का पालन करना है इस जनता करफ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बहार न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहें हाँ जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित में करतेवय पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीख होगा बाइस मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे कि मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूंगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संस्यudyn हैं एंचीब्स हैं आस्यूंहां कई वा संस्यूर्प्र की संगठ्ण हैं कई प्रकार के संगठ्ण हैं धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रभी बार तक इस जमता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुँचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समझ में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वासियों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिलाब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूं साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में सहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहे डॉक्टर हो नर्सीज हो हस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइन के कर्मचारी हो सरकारी कर्मचारी हो पुलीस कर्मी हो मीडिया कर्मी हो रेल्वे, बस, आटो रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखे तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकती आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राश्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूं कि 22 मार्च रभिवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रभिवार को यहने जनता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रभिवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पांच बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाएं सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देश वास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे हॉस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी हॉस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस माहमारी के लिए प्रात्विक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि कि रूटीन चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिल डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक नहों ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आग्रह है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकोनामिक रिस्पॉंस टास फोर्स इसके गठन का फैसला लिया है ये टास फोर्स सारे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिति का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी है ये टास फोर्स ये भी सुनिस्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाए उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्क निम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षति पहुँचाय दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्क से भी आगर हैं कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता हैं आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दप्तर न आप आएं आपके घर न आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संबेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वाजियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूँ कि देश में दूद्ध खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाये जा रहे हैं यह सप्लाय कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वाजियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान दूसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग यह कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने यह जो संकट आया है उस संकट को देश वाशियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वाशियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासी अपने कर्तवियों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अफ्वाओं का वातावरन भी प्यता होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देशवास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियों हमें अब वी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्रात्फिक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे पैरे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का परवा आ रहा है यह शक्ति उपासना का परवा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बड़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जगकों भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूंगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आग्रह करूंगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए